नमस्कार, मैं अनिल पुसदकर, स्वागत है आपका ग्लिब्स डॉट इन में। आज खरी खरी बात करते हैं उन लोगों की जिनके कारण बाकी लोग भुगत रहे हैं, यानी करे कोई भरे कोई। अच्छी भली जिंदगी पटरी पर लौट रही थी, देश की भी और हमारे राज्य की तो और ज़्यादा अच्छी स्थिति थी, पर अचानक फिर वही कुछ लोगों ने सरकार के जो किए कराए पर पानी फेर दिया। लोगों ने जो इतने दिनों तक खुद को कैद रखा घरों में, उसकी उनकी जो जो भी उनका त्याग कह लें, उनका अनुशासन कह लें, उस पर पानी फेर दिया। फिर 48 घंटे का कर्फ्यू लग गया। कुछ लोगों की जो है हरकतें जो है वो इतनी घटिया है कि अब उस पर क्या कहा जाए। मैंने उनको ये भी नहीं लग रहा है कि उन कुछ चंद लोगों के कारण जो है पूरा देश परेशान हो रहा है, चंद लोगों के कारण पूरा शहर प्रदेश परेशान हो रहा है। छुपा रहे हैं खुद को। आज एक को पकड़ के लाना पड़ा, हमारे यहाँ आठवां निकल गया पॉजिटिव, दो छूट रहे हैं तो एक फिर नया आ जाता है, और एक वही है दिल्ली की भीड़ वाले, क्या कहें उनको। अब 48 घंटे जो बेसब्री से इंतजार कर रहे थे सामान्य ज़िंदगी का, ज़िंदगी जो है पटरी पर लौटे उसका, कह फिर 48 घंटे रहो कैद घर में। पुलिस भी तंग आ गई है, कितने लोगों को रोकोगे, लोग निकलते जा रहे थे, भीड़ बाहर आती जा रही थी, इसके बावजूद सब ठीक चल रहा था। अरे आप उनका ख्याल रखो जिनकी रोजी रोटी जो है वो रोज जो सड़कों पर आके ही उनकी रोजी रोटी चलती थी, जो रोज निकलते थे घर से तो कुछ पैसे कमा के जाते थे। क्या आप सोचते हैं कि जो राहत का जो भोजन सामग्री मिल गई उससे घर चल जाता है? हैरानी की बात है। छुपा क्यों रहे हैं, किसके लिए छुपा रहे हैं, क्यों छुपा रहे हैं, कुछ समझ नहीं आता। और एक उनके मौलाना है, वो पता नहीं कहाँ गायब हो गए। अरे भाई आसमान निकल गया, धरती खा गई, कहाँ छुपे हैं? कोई ना कोई तो शरण दिया होगा, किसी न किसी के तो घर में होंगे या कहीं ना कहीं तो रुके होंगे। पूरे देश को आपने जो है कोरोना का वो बना दिया, मैदान बना दिया कोरोना के लिए। चल ले वही कोरोना, जा जितने चाहिए पेशेंट ले ले, और आप अपना मजे से छुपे हुए हो। ऐसे लोगों के खिलाफ गैर इरादतन हत्या का जुर्म दर्ज होना चाहिए। आप लोगों को मार रहे हैं, छोड़ रहे हैं लोगों को संक्रमित करके।
अब फिर उनको संरक्षण देने वालों को तो बिल्कुल देशद्रोह का मुकदमा लगना चाहिए। यही हाल यहाँ है, कोई कहाँ छुपा है, कोई कहाँ छुपा है, मिल नहीं रहे हैं। अब पुलिस और सरकार ढूंढ रही है एक के बाद एक के बाद एक, क्या बताया जाए। अड़तालीस घंटे जो है फिर बेचारे जो अ, सोचते हैं कि सब्जी बेच लें या कुछ कहीं जाके दूध बेच लें या कहीं कुछ कर ले, तो वो ख़त्म। अब अड़तालीस घंटे रहो कैद, अच्छा लगेगा? अरे बता दो भाई, बता दो कहाँ छुपे हो, क्या छुपे हो, क्यों, कहाँ से आए हो, क्या है। एक डॉक्टर निकल आई। अब बताइए, डॉक्टर, पढ़ी लिखी डॉक्टर बिना बताए दुबई गई, आके बताई नहीं, नौकरी पे बैठ गई, तीन दिन नौकरी कर ली, कई लोगों से मिल ली, अब पता चला तो अब कर क्या सकते हैं, लंबी छुट्टी में भेज दी। और उस, उस दौरान वो जो है अगर खुदा न खास्ता किसी कुछ हो गया या उसे कुछ हुआ हो तो डॉक्टर अगर ऐसा करेंगे तो फिर बचता क्या है, बचता क्या है? आप फिर बकते रहिए गाली मोदी सरकार को या फिर राज्य सरकार को, फिर आपको तकलीफ होती है कि दिया क्यों जलवा रहा है, फिर आपको तकलीफ होती है कि तालियां क्यों बजवा रहे हैं। अरे करेंगे क्या, वो जो मेहनत कर रहे हैं आप पानी फेर देते हो, तो करें क्या? डॉक्टर से उम्मीद कर सकते हैं आप कि एक डॉक्टर जो है वो अपनी जानकारी नहीं दी कि मैं दुबई से लौटी हूं, तो बाकी लोगों से तो फिर उम्मीद ही नहीं। अच्छा है पैसा था तो पढ़ने गए थे, अच्छा है पैसा था तो कमाने गए थे, अच्छा है आप घूमने फिरने गए थे, सब ठीक। अरे आए हो तो बता तो दो कि बीमारी लेकर आए हो कि नहीं आए हो, जांच करा लो। जांच करा लेते, बीमारी नहीं है, आप भी खुश रहते, देश भी खुश रहता। तो इतनी सी बात थी, जांच कराना था, आप भी बोल देते भाई ठीक है आप ठीक हो, और आप डंके की चोट पर रहते, हीरो बनते। हीरो बनने की जगह खलनायक बन गए, पूरे देश को हिला के रख दिया आप। अरे अभी भी इस मौका है, संभल जाओ, बता दो और सरकार की मदद करिए, प्रशासन की मदद करिए, पुलिस वालों के ऊपर दया कीजिए। थक गए हैं वो, सड़क पर खड़े खड़े थक गए हैं। और सख्ती बरतेंगे तो किसके लिए? आप उन अपने लिए नहीं बरत रहे हैं या कानून पालन करने के लिए नहीं बरत रहे, वो हमारी जान बचाने के लिए हम पर सख्ती बरत रहे हैं। ये तो दुनिया में पहली बार देखने में आ रहा है कि हमारी जान बचाना और हम ही को पीटा जा रहा है। अरे खुद तो समझ जाओ, कुछ तो आत्म अनुशासन की बात करो। नमस्कार, अगले अंक के तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत।
More information, log on to www.glibs.in.